साइट है IndianExpress.com यहां पर हमें बहुत ही अच्छे समझाया है कि Reliance Jio के जो फोन है उसमें कौन सा सिम काम करेगा किस तरीके सिम काम करेगा सिंगल सिम रहेगा कि डूल सिम रहेगा तो आइए सारी चीजे में आपको इस वीडियो में समझाता हूँ जैसा कि यहां पर लिखा गया है Reliance Jio Phone is not a dual sim feature phone जैसा कि यहां हमें Jio के correct representative ने confirm किया था कि यह जो Jio का phone है वो किवल और किवल single sim phone रहेगा वो dual sim नहीं होगा पर हो सकता है कि आने वाले time में Jio का ऐसा phone variant आ जाए जिसमें कि आपको dual sim देखने को मिल जाए पर हो सकता है वो October में launch हो अभी कोई उसकी guarantee नहीं है कि वो variant launch होगा या पर नहीं पर अभी के लिए जो आ रहा है वो single sim बाला रहेगा तो यह बत आप धियान रखिएगा अब दोस्तों single sim बाला रहेगा कि क्या कोई और sim उसमें काम करेंगे या पिर नहीं can you use other network numbers on the Jio phone मतलब कि दूसरी telecom company जैसे की Vodafone आईडिया है यह सब काम करने वाले हैं उसमें उस phone में या पिर नहीं दूस्तों मैं आपको simply clear कर दूँ वो जो phone है Jio का वो 4G वोल्टी ही है और आजकर जितने भी हमारे इंडिया में telecom वो सब 4G है किवल और किवल Jio को छोड़ Jio यकेला 4G वोल्टी ही है तो जो भी company 4G होगी वो उस phone में support करेगा और अभी के लिए तो Jio ही 4G वोल्टी है तो अभी उसमें Jio ही अगर आने वाल टाइम में अगर आपने 4G वोल्टी वोल्टी ला देते हैं तो वो भी काम करने लगेंगे Jio के feature phone में पर अभी के लिए तो नहीं करेंगे तो अगर आप Jio का phone खरीदने के सोच रहे हैं तो Airtel या फिर कोई और Jio को छोड़ आप भूल जाएए दोस्तो मुझे उमीद है मैंने आपकी सारी doubts कर दिया हूंगी ये website काफी काम कि इसकी link description में दे दूँगा आप और सारी वहां पर articles पढ़ सकते हैं इस वीडियो में इतना ही था और अगर आप दोस्तो तो दोस्तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था उमीद है इस वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करने के साश्रेयर भी कीजिए और अगर आप मेरा चाहरा पहली बाद देख रहे हैं